जय श्री नारायण।
जय श्रीमन नारायण।
वृंदावन में मेरे को आंखें तरह से आने का वो बिहार जी की कृपा हुआ मेरे को आया।
खुश रहिए। जी जी,
हाँ, बोलिए। राधे राधे। बोलो बोलो।
खुश रहिए। कोई प्रश्न है?
जी।
बोलो फिर।
अगरबत्ती जलाना सही है?
धूप बत्ती जलाना सही है।
धूप बत्ती ठीक।
धूप, अगरबत्ती में बांस है यदि, तो बांस अपने सनातन धर्म में नहीं जलाते बांस को, क्योंकि बांस को वंश कहा जाता है, इसलिए बांस नहीं जलाना चाहिए। अगरबत्ती में यदि बांस का प्रयोग है जिस अगरबत्ती में, उस अगरबत्ती को नहीं जलाना चाहिए, क्योंकि बांस जलता है और बांस को वंश कहते हैं, तो वंश क्यों जले?
ठीक। ठीक।
इसलिए हमारे यहाँ धूपम समर्पयामि, धूप जलाने की परंपरा है, अगरबत्ती नहीं। अगरबत्ती में बांस है इसलिए मनाही है और कोई कारण नहीं है। यदि बांस के बिना कोई और लकड़ी का प्रयोग है उसमें, अगरबत्ती में, तो फिर उसको जलाया जा सकता है।
ठीक। नहीं, पहले मैं मांस मछली खाते थे, मैं कथा द्वारा से मेरा छूटा है, क्या वो पाप लगेगा कि नहीं?
अच्छा, अब जो खा लिया है वो तो पाप है ही। अब जो नहीं खा रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है। अब जो पुण्य करेंगे तो आपके पुण्य से वो पाप खत्म हो जाएगा।
ठीक। जो लोग मांस खाते हैं उन लोगों का प्यार पाँव छूना चाहिए कि नहीं?
अब आपके पिता हैं तो पाप पिता के छूना ही पड़ता है, प्रणाम करना ही है।
जी।
उनको समझाया जाए कि मांस ना खाएं, क्यों खाएं वो भी।
नहीं, दरभंगा में बात हुई थी, बात नहीं माना।
आप ले आना, हम समझाएंगे।
अभी आए उधर, उधर है उसमें।
आए हैं तो जाओ बुला के लाओ,
मेरा माँ तबीयत खराब है ज़्यादा, इसलिए होश नहीं।
समझाएंगे, ले आओ जाओ।
ठीक, बात कर। हाँ,
चलो सबको बात करने दो।
फिर राधे राधे।
राधे राधे।
लो मैया, खड़े हो जाओ जल्दी।
राधे राधे महाराज जी।
हम्म,
महाराज जी, गुरुजी थे, दीक्षा दी थी, बहुत सारे सवाल उनसे पूछते थे, पर अब गुरुजी नहीं हैं, बहुत सारे सवाल हैं।
पूछो
तो गुरु नहीं है और सवाल आते हैं, तो सवाल आप तो जैसे बार बार नहीं मिलते, पर बहुत सवाल आते हैं, तो वो सवाल पूरे कैसे हों?
तो पूछो ना, हम बैठे तो हैं आपकी सेवा करने के लिए। पूछो सवाल बहुत सारे जितने भी हों।
गुरु गुरुजी, निधि बंध क्या होते हैं?
हम्म,
निधि बंधु क्या होते हैं?
निधि वन,
निधि बंध क्या होते हैं?
निधि बंधु, जो हमारे निकट के होते हैं उन्हें निधि बंधु कहते हैं, पास के लोग।
बंधु, हाँ हाँ, ठीक है। तो गुरुजी कहते थे कि यदि सवाल आए तो हनुमान जी के पास प्रार्थना करके पूछ लिया करो, पर कभी-कभी बहुत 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 सवाल
ठीक है, तो सवाल बताओ ना, और क्या सवाल है?
नहीं आते ही रहते हैं। सवाल तो आ जाते, कभी-कभी सवालों से घिर जाते हैं। बच्चे भी सवाल पूछते हैं, मम्मी आप सवाल दीजिए, तो उनका उत्तर कैसे दें? कभी-कभी गुरु नहीं।
उनके सवाल लिख लिया करो, हमारे पास आया करो, और लिख करके जब लाया करो तो सवाल पूछ लिया करो, हमसे जितना बनेगा आपकी सेवा करेंगे।
ठीक है गुरुजी, नमस्ते।
हम्म।